Hello friends, welcome to my YouTube channel The Educab पर। फ्रेंड्स, MP Patwari की अब तक जितनी भी शिफ्ट हुई हैं उन सभी शिफ्ट में जनरल अवेयरनेस और कंप्यूटर के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं। फ्रेंड्स, इस वीडियो से आपको एक हिंट मिलेगा कि कौन-कौन से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं और कौन से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। साथ में अगर एग्जामिनर इन इन क्वेश्चंस को रिपीट करता है तो आप उन्हें ईजिली कर लेंगे क्योंकि आपको ये क्वेश्चन पता होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था आपके एग्जाम में, भगत सिंह को फांसी कब दी गई थी? तो भगत सिंह को फांसी कब दी गई थी? 23 मार्च 1931 को भगत सिंह को फांसी दी गई थी, 23 मार्च 1931 को। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, सिंधिया साम्राज्य के सिंधिया साम्राज्य के समय ग्वालियर राजधानी कब बनाई गई थी? तो सिंधिया साम्राज्य के समय ग्वालियर राजधानी कब बनाई गई थी? 1810 में बनाई गई थी, 1810 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य वंश मौर्य वंश किसके बाद समाप्त हो गया था? तो मौर्य वंश बृहद्रथ के बाद समाप्त हो गया था क्योंकि बृहद्रथ मौर्य वंश का अंतिम शासक था। अगला क्वेश्चन है, भारत के वर्तमान मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है भारत के? राजीव कुमार हैं, जो कि 25वें हैं। राजीव कुमार वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। अगला क्वेश्चन है, न्यायमूर्ति शरद अरविंद बोबड़े मध्य प्रदेश के कौन से नंबर के मुख्य न्यायाधीश थे? तो ये कौन से नंबर के मुख्य न्यायाधीश थे? इक्कीसवें नंबर के, इक्कीसवें नंबर के मुख्य न्यायाधीश थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जय विलास महल कहां पर स्थित है? तो जय विलास महल कहां पर स्थित है? ग्वालियर में स्थित है जय विलास महल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्षा वर्मन को एकलव्य पुरस्कार कब मिला था? तो वर्षा वर्मन को एकलव्य पुरस्कार कब मिला था? 2013 में मिला था इन्हें, 2013 में। अगला क्वेश्चन है, बोरी अभ्यारण्य कब स्थापित किया गया था? बोरी अभ्यारण्य कब स्थापित किया गया था? 1865 में स्थापित किया गया था बोरी अभ्यारण्य। दोस्तों, अभ्यारण्य से आपके एग्जाम में क्वेश्चन भर भर के पूछे जा रहे हैं, इसलिए आप अभ्यारण्य, जितने भी अभ्यारण्य हैं आप उन्हें देख लीजिएगा। बोरी अभ्यारण्य कब स्थापित हुआ था? 1865 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी के चावल के साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं? तो चावल के साक्ष्य कहाँ पर मिलते हैं? सिंधु घाटी के लोथल में मिलते हैं, Lothal. Next question, next question है, बहुआयामी गरीबी सूचकांक में कौन सा राज्य पहले नंबर पर है? तो बहुआयामी गरीबी सूचकांक में पहले नंबर पर कौन सा राज्य है? बिहार है पहले नंबर पर, बिहार। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, धनखड़ मौत मामले में किस ओलंपिक चैंपियन को रेलवे ने अगले आदेश तक निलंबित कर दिया है? तो रेलवे ने किसे निलंबित कर दिया है? सुनिए, सुशील कुमार को, सुशील कुमार को निलंबित कर दिया है।
अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन कब लागू हुआ था? तो राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन कब लागू हुआ था? 12 अप्रैल 2005 में। 12 अप्रैल 2005 में लागू हुआ था। Next question, para swimmer Satendra Singh Lohiya को प्रतिष्ठित तेंजिंग नोर्गे पुरस्कार कब मिला था? तो कब मिला था इन्हें? उनतीस अगस्त 2020 में मिला था, उनतीस अगस्त 2020 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन पूछा गया था गुप्त साम्राज्य का पतन किसने किया था? तो गुप्त साम्राज्य का पतन किसने किया था? होडो ने किया था गुप्त साम्राज्य का पतन, होडो ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, होलकर स्टेडियम इंदौर की स्थापना किसने की थी? होलकर स्टेडियम इंदौर की स्थापना उन्नीस उन्नीस सौ छब्बीस में महाराजा यशवंत राव होलकर ने की थी। 1926 में महाराजा यशवंत राव होलकर ने। Next question, Roop Singh stadium में पहला मैच कब हुआ था? तो रूप सिंह स्टेडियम में पहला मैच कब हुआ था? 22 जनवरी 1928 को हुआ था, 22 जनवरी 1928 को। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था भारतीय संविधान का अनुच्छेद 21 किससे संबंधित है? तो अनुच्छेद 21 किससे संबंधित है? जीवन का अधिकार से संबंधित है, जीवन का अधिकार से। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में 2020 में कितने लोग पंजीकृत बेरोजगार थे? तो कितने लोग पंजीकृत बेरोजगार थे 2020 में? 30 लाख लोग बेरोजगार थे, 30 लाख लोग। अगला क्वेश्चन, चक्रव्यूह चरुआ मंदिर से संबंधित शिलालेख है। तो चक्रव्यूह चरुआ मंदिर से संबंधित शिलालेख कौन है? मोहड़ी लिपि शिलालेख, मोहड़ी लिपि शिलालेख। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेघा परमार का संबंध किससे है? तो मेघा परमार का संबंध किससे है? पर्वतारोही से है, पर्वतारोही है मेघा परमार। अगला क्वेश्चन, विश्व संख्यायिकी दिवस कब गठित किया गया? विश्व संख्यायिकी दिवस कब गठित किया गया? तो 20 अक्टूबर 2010 में गठित किया गया इसे, 20 अक्टूबर 2010 में। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था आपके एग्जाम में, ग्वालियर के मंदिर में कौन सी लिपि लिखी गई है? ग्वालियर के मंदिरों में कौन सी लिपि लिखी गई है? तो प्राचीन उत्तरी गुप्त लिपि लिखी गई है, प्राचीन उत्तरी गुप्त लिपि लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुमंडल में कितने प्रतिशत ऑक्सीजन उपस्थित है? वायुमंडल में कितने परसेंट ऑक्सीजन उपस्थित है? इक्कीस परसेंट, इक्कीस परसेंट ऑक्सीजन एटमॉस्फेयर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्वनि को मापने की इकाई क्या है? तो ध्वनि को मापने की इकाई क्या है? डेसिबल है ध्वनि को मापने की इकाई। दोस्तों इकाई से एक या दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा ही जा रहा है, तो आप जितनी भी इकाइयां हैं उन्हें देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य सामान्य स्वास्थ्य आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए? मनुष्य की सामान्य स्वास्थ्य आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए? 25 सेंटीमीटर होनी चाहिए, 25 सेंटीमीटर।
अगला क्वेश्चन पूछा गया था, उत्तक किससे मिलकर बना होता है? तो उत्तक किससे मिलकर बना होता है? कोशिकाओं से मिलकर बना होता है उत्तक, कोशिकाओं से। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमीनो अम्ल कौन से समूह से संबंधित है? तो अमीनो अम्ल किससे संबंधित है? NH2 and COOH से संबंधित है, NH2 and COOH से। अगला क्वेश्चन है, हृदय कौन से उत्तक से बना होता है? तो हृदय कौन से उत्तक से बना होता है? पेशी उत्तक से बना होता है हृदय, पेशी उत्तक से। नेक्स्ट क्वेश्चन, हवा में सबसे प्रचुर घटक कौन सा होता है? सबसे प्रचुर घटक हवा में कौन सा होता है? नाइट्रोजन होता है सबसे प्रचुर घटक। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस कोयले में कार्बन की मात्रा अधिकतम होती है? तो कार्बन की मात्रा सबसे अधिकतम किस कोयले में होती है? एंथ्रेसाइट में होती है। एंथ्रेसाइट में सबसे ज़्यादा कार्बन होता है, 94% से 96% तक होता है कार्बन एंथ्रेसाइट में। नेक्स्ट क्वेश्चन, FAT का पूरा नाम क्या है? तो FAT का पूरा नाम क्या होता है? फाइल एलोकेशन टेबल होता है। फाइल एलोकेशन टेबल FAT का पूरा नाम होता है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था। दोस्तों, फुल फॉर्म से एक या दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा रहा है, एक या दो question. Next question, MS Office क्या है? तो MS office क्या है? एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है MS office. Next question, गुप्तकालीन द्वारा जारी किए गए चांदी के सिक्के कहलाते थे। जो गुप्तकालीन चांदी के सिक्के थे वो क्या कहलाते थे? रूपक कहलाते थे, रूपक। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, क्यूरी किसकी इकाई है? तो क्यूरी किसकी इकाई है? रेडियोधर्मिता की इकाई है क्यूरी, रेडियोधर्मिता की। और इसकी खोज किसने की थी? मैडम क्यूरी ने की थी। रेडियोधर्मिता की खोज मैडम क्यूरी ने की थी और इन्हीं के नाम पर इसकी इकाई कर दी गई, क्यूरी कर दी गई इसकी इकाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, तानसेन की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो तानसेन की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? आगरा में हुई थी तानसेन की मृत्यु, आगरा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छाछठ पीएम किसकी परमाणु त्रिज्या है? तो छाछठ पीएम किसकी परमाणु त्रिज्या है? ऑक्सीजन की परमाणु त्रिज्या है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, दूर की वस्तु साफ दिखाई देती है किंतु पास की वस्तु साफ नहीं दिखाई देती है, कौन सा दोष है? तो ये कौन सा दोष होता है? दूरदृष्टि दोष होता है, जिसे बोलते हैं हाइपरमेट्रोपिया, हाइपरमेट्रोपिया दोष। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, भारत के वर्तमान नौसेना अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान में नौसेना अध्यक्ष कौन है भारत के? एडमिरल आर हरिकुमार हैं, एडमिरल आर हरिकुमार।
अगला क्वेश्चन पूछा गया था, जलियांवाला बाग में गोली चलाने का आदेश किसने दिया था? तो जलियांवाला बाग में गोली चलाने का आदेश किसने दिया था? जनरल डायर ने दिया था, जनरल डायर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, विंध्य और सतपुड़ा पर्वतमाला को जोड़ने वाली मेकल पर्वतमाला कहाँ है? तो मेकल पर्वतमाला कहाँ है? अमरकंटक में है मेकल पर्वतमाला, अमरकंटक में। नेक्स्ट क्वेश्चन, गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? 5 मार्च 1931 में हुआ था, 5 मार्च 1931 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेपाक्षी चित्रकला किस राज्य से संबंधित है? तो लेपाक्षी चित्रकला किस राज्य की चित्रकला है? आंध्र प्रदेश की चित्रकला है, आंध्र प्रदेश की। नेक्स्ट क्वेश्चन, बुरहानपुर का नाम किसके नाम पर रखा गया है? ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछा गया था। तो सूफी संत शेख बुरहानुद्दीन के नाम, बुरहानुद्दीन गरीब के नाम पर रखा गया है बुरहानपुर का नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन, चौंसठ जोगनी मंदिर कहाँ पर स्थित है? चौंसठ जोगनी मंदिर कहाँ पर है? मुरैना में है ये मंदिर, मुरैना में। नेक्स्ट क्वेश्चन, दैनिक भास्कर समूह के संस्थापक कौन है? दैनिक भास्कर जो कि एक न्यूज़पेपर छापने वाली समूह है, कहाँ इसके संस्थापक कौन है? तो रमेश चंद्र अग्रवाल हैं इसके संस्थापक, रमेश चंद्र अग्रवाल। अगला क्वेश्चन, उस्ताद हस्सू खान, उस्ताद हद्दू खान किस घराने के संगीतज्ञ थे? तो ये किस घराने के संगीतज्ञ थे? ग्वालियर घराने के संगीतज्ञ थे, ग्वालियर घराने के। घरानों से एक या दो क्वेश्चन आपके किसी किसी शिफ्ट में पूछा जा रहा है, घरानों से। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश की तरंग दैर्ध्य को मापने की इकाई क्या है? तो प्रकाश की तरंग दैर्ध्य मापने की इकाई क्या है? एंगस्ट्रॉन है, एंगस्ट्रॉम में मापा जाता है प्रकाश की तरंग दैर्घ्य। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी किसने दी थी? तो थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी किसने दी थी? अल्बर्ट आइंस्टाइन ने दी थी, अल्बर्ट आइंस्टाइन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑक्सीजन की खोज किसने की थी? ऑक्सीजन की खोज किसने की थी? जोसेफ प्रिस्टले ने की थी, जोसेफ प्रिस्टले ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीएडी का पूरा नाम क्या है? सीएडी का पूरा नाम कंप्यूटर एडेड डिजाइन है, कंप्यूटर एडेड एडेड डिजाइन है इसका पूरा नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, जीआईएस का पूरा नाम क्या है? जीआईएस का पूरा नाम क्या है? जियोग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम इसका पूरा नाम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक लल्लू सा क्वेश्चन पूछा गया था, समय का एसआई मात्रक क्या होता है? सेकंड होता है समय का एसआई मात्रक, सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अहिल्याबाई होलकर की राजधानी कहाँ थी? अहिल्याबाई होलकर की राजधानी कहाँ पर थी? महेश्वर थी इसकी राजधानी, महेश्वर।
अगला क्वेश्चन, प्रधानमंत्री ध्रुव योजना किससे संबंधित है? प्रधानमंत्री ध्रुव योजना किससे संबंधित है? ये छात्रों से संबंधित योजना है, छात्रों से संबंधित, और 2019 में आई थी ये योजना, 2019 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंचायती राज से संबंधित अनुच्छेद या समिति कौन सी है? तो पंचायती राज से संबंधित अनुच्छेद है 243 और समिति कौन सी है? बलवंत राय मेहता समिति है, पंचायती राज से संबंधित है जो कि। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश का राजकीय पशु क्या है? तो मध्य प्रदेश का राजकीय पशु कौन सा है? बारहसिंगा है मध्य प्रदेश का राजकीय पशु। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था 1956 में कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो 1956 में कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष श्री यूएन देवरी थे, श्री यूएन देवरी थे। अगला क्वेश्चन पूछा गया था नमन ओझा इंटरनेशनल, नमन ओझा ने इंटरनेशनल ओडीआई में शतक मारा था, तो कब मारा था इन्होंने? 5 जून 2010 में मारा था, श्रीलंका के खिलाफ मारा था इन्होंने। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश का जनसंख्या की दृष्टि से कौन सा स्थान है? तो मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है? पांचवा स्थान है जनसंख्या की दृष्टि से। दोस्तों जनगणना से एक या दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं और मैंने इस पर एक वीडियो बना रखी है जनगणना पर, पूरी डिटेल से बात की है उसमें और क्वेश्चन भी उसमें किए हैं। अगर आपने उस वीडियो को देख लिया तो जनगणना से कोई भी क्वेश्चन आता है आप उसे ईजिली कर लेंगे। और उसकी वीडियो मैंने लिंक, उस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप वहां से जाकर उसे देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमालय के ढलान के कारण ब्रह्मपुत्र नदी के साथ और कौन सी नदी बहती है? तो दिहिंग नदी बहती है ब्रह्मपुत्र के साथ, दिहिंग नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन, बरगी बांध कहाँ पर है? बरगी बांध कहाँ पर है? जबलपुर में है बरगी बांध, जबलपुर में। अगला क्वेश्चन पूछा गया था बारहसिंघा किस राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है? तो बारहसिंघा किस राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है? कान्हा राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है बारहसिंघा, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था माइक्रोसॉफ्ट में स्विच किस पीढ़ी में आया था? चौथी पीढ़ी में आया था माइक्रोसॉफ्ट में स्विच। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के मध्य प्रदेश विधानसभा के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? मध्य प्रदेश विधानसभा के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? गिरीश गौतम है वर्तमान में अध्यक्ष, गिरीश गौतम। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रकांत पंडित किससे संबंधित हैं? चर्चित खिलाड़ियों से क्वेश्चन आपके एग्जाम में एक दो क्वेश्चन तो पूछा ही जा रहा है और इस पे मैंने डिटेल में वीडियो बना रखी है चर्चित खिलाड़ियों पर, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बॉक्स में आपको मिल जाएगा, आप देख सकते हैं उस वीडियो को।
अगर आपने उस वीडियो को देख लिया तो चर्चित खिलाड़ी से कोई भी क्वेश्चन आता है आप उससे ईजिली कर लेंगे। तो चंद्रकांत पंडित किससे संबंधित हैं? क्रिकेट से संबंधित खिलाड़ी हैं, क्रिकेट से। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रक्रिया संकल्पना, भारतीय संविधान में प्रक्रिया संकल्पना किस देश से लिया गया है? तो किस देश से लिया गया है? जापान के संविधान से लिया गया, जापान से। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? विटामिन सी की कमी से होता है, विटामिन सी की कमी से। अगला क्वेश्चन पूछा गया था चंद्रगुप्त महल कहाँ पर है? तो चंद्रगुप्त महल कहाँ पर है? पाटलिपुत्र में है चंद्रगुप्त महल, पाटलिपुत्र में। अगला क्वेश्चन पूछा गया था मलेरिया कैसे होता है? तो मलेरिया कैसे होता है? मलेरिया मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से होता है, मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुच्छेद 331 किससे संबंधित है? राष्ट्रपति एंग्लो इंडियन समुदाय से लोकसभा के दो सदस्यों को नामित करेगा, ये अनुच्छेद 331 में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पानी से होने वाली बीमारी कौन सी होती है? तो पानी से कौन सी बीमारी होती है? हैजा और टाइफाइड होती है दूषित पानी पीने से। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूकंप की तरंगें कहाँ से निकलती हैं? तो भूकंप की तरंगें ज्वालामुखी विस्फोट, बड़े भूस्खलन, पृथ्वी के अंदर मैग्मा की हिलावट और कम आवृत्ति की ध्वनि ध्वनि ऊर्जा वाले मानवकृत विस्फोटों से उत्पन्न होती हैं भूकंप की तरंगें। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था, भारत में सबसे ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी कौन सी है? तो सबसे ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी कौन सी है भारत की? जलोढ़ मिट्टी है सबसे ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन, झूलन गोस्वामी का किस खेल से संबंध है? किस खेल से संबंधित हैं झूलन गोस्वामी? तो क्रिकेट से संबंधित हैं, क्रिकेट से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूकंप की कौन सी तरंगें पृथ्वी पर सबसे पहले पहुंचती हैं? तो सबसे पहले भूकंप की कौन सी तरंगें पहुंचती हैं? प्राथमिक तरंगें पहुंचती हैं भूकंप की, प्राथमिक तरंगें। नेक्स्ट क्वेश्चन, उज्जैन में सबसे पहले शून्य का उपयोग किसने किया था? सबसे पहले शून्य का उपयोग उज्जैन में किसने किया था? ब्रह्मगुप्त ने किया था, ब्रह्मगुप्त ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, पानीपत की पहली लड़ाई बाबर और किसके बीच लड़ी गई थी? तो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच लड़ी गई थी। कब लड़ी गई थी? 1526 में लड़ी गई थी, 1526 में। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था, भारत के रेगुर मिट्टी का दूसरा नाम क्या है? भारत में रेगुर मिट्टी का दूसरा नाम क्या है? रेगुर मिट्टी का दूसरा नाम है काली मिट्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में ताजमहल कहाँ पर स्थित है? तो मध्य प्रदेश में जो ताजमहल है वो कहाँ पर स्थित है? भोपाल में स्थित है मध्य प्रदेश का ताजमहल, भोपाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन, रावण की पत्नी का संबंध कहाँ से है? तो रावण की पत्नी का संबंध कहाँ से है? मंदसौर जिले से है, मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश का पहला बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है?
ये क्वेश्चन पूछा गया था। और पहला बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है मध्य प्रदेश का? सतपुड़ा टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर के पितामह किसे कहते हैं? सब जानते होंगे, चार्ल्स बेबेज को कहते हैं कंप्यूटर के पितामह, चार्ल्स बेबेज को। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, मध्य प्रदेश में साक्षरता दर सबसे ज़्यादा किस जिले में है? तो किस जिले की साक्षरता दर सबसे ज़्यादा है मध्य प्रदेश की? जबलपुर की सबसे ज़्यादा है, 81.1% है इसकी साक्षरता दर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे छोटा बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है? तो भारत का सबसे छोटा बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है? असम का डिग्रू डिब्रू सैखोवा है। डिब्रू सैखोवा सबसे छोटा बायोस्फीयर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैल्शियम कार्बोनेट का सूत्र पूछा गया था, तो सी ए सी ओ थ्री होता है कैल्शियम कार्बोनेट का सूत्र, C A C O three. Next, W W T का फुल फॉर्म पूछा गया था, तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है? वर्ल्ड वाइड टेक्नोलॉजी होता है इसका फुल फॉर्म। नेक्स्ट एग्जाम में आपके पूछ सकता है डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म, तो डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म क्या होता है? वर्ल्ड वाइड वेब होता है डब्ल्यू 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 का full form. Next question, laptop किस प्रकार का कंप्यूटर है? तो लैपटॉप नोटबुक कंप्यूटर है। कैसा? नोटबुक कंप्यूटर है लैपटॉप। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रिटिश भारत का अंतिम वायसराय कौन था? ब्रिटिश भारत का अंतिम वायसराय कौन था? लॉर्ड माउंटबेटन था। लॉर्ड माउंटबेटन अंतिम वायसराय था ब्रिटिश भारत का। नेक्स्ट क्वेश्चन, जल को शुद्ध करने के लिए किस तत्व का उपयोग किया जाता है? तो किस तत्व का उपयोग किया जाता है जल को शुद्ध करने के लिए? क्लोरीन का प्रयोग किया जाता है, क्लोरीन का। नेक्स्ट क्वेश्चन, गैल्वेनीकरण करने पर किस धातु की परत चढ़ाई जाती है? जिंक की परत परत चढ़ाई जाती है गैल्वेनीकरण करने में। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीन्स किससे बने होते हैं? तो जीन्स किससे बने होते हैं? डीएनए के बने होते हैं jeans, DNA deoxy nucleic acid से। नेक्स्ट, दाब का एसआई मात्रक पूछा गया था, तो दाब का एसआई मात्रक क्या होता है? पास्कल होता है दाब का एसआई मात्रक, पास्कल। अगला क्वेश्चन, बोरी वन्य जीव अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? बोरी वन्य जीव अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? होशंगाबाद में स्थित है ये, होशंगाबाद में बोरी वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तानसेन समारोह कहाँ पर आयोजित होता है? तो तानसेन समारोह कहाँ पर आयोजित होता है? ग्वालियर में आयोजित होता है, ग्वालियर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत और श्रीलंका के बीच कौन सा युद्धाभ्यास होता है? तो भारत और श्रीलंका के बीच स्लाइनेक्स अभ्यास होता है, युद्धाभ्यास स्लाइनेक्स। युद्धाभ्यास से एक दो क्वेश्चन किसी किसी चैप्टर में पूछा जा रहा है, युद्धाभ्यास से एक दो क्वेश्चन पूछा जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अनुच्छेद में कृषि को छोड़कर सब पर कर लगाए गए थे? तो अनुच्छेद दो सौ छियालीस की छियालीस में।
नेक्स्ट, किस देश का कोई लिखित संविधान नहीं है? तो किस देश का कोई लिखित संविधान नहीं है? ब्रिटेन का कोई भी लिखित संविधान नहीं है। इसके अलावा सऊदी अरब का भी कोई भी लिखित संविधान नहीं है। सऊदी अरब का भी कोई लिखित संविधान नहीं है और ब्रिटेन का भी कोई लिखित संविधान नहीं है। और भारत का भारत का संविधान सबसे बड़ा लिखित संविधान है। Next question, Upper Lake Boat Club Madhya Pradesh में कहाँ पर स्थित है? Upper Lake boat boat club Madhya Pradesh में कहाँ पर स्थित है? भोपाल में स्थित है ये, भोपाल में। नेक्स्ट, सतपुड़ा की रानी किसे कहते हैं? तो सतपुड़ा की रानी किसे कहते हैं? पंचमढ़ी को कहते हैं सतपुड़ा की रानी, पंचमढ़ी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत भारत में कितनी महारत्न कंपनियां हैं? तो भारत में बारह महारत्न कंपनियां हैं, बारह। नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था तक्षशिला किस महाजनपद की राजधानी थी? तो गंधार की राजधानी थी तक्षशिला, गंधार की। अगला क्वेश्चन, प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में किसका उपयोग होता है? तो प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में किसका उपयोग हुआ था? वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग हुआ था प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में, वैक्यूम ट्यूब का। नेक्स्ट क्वेश्चन, गणगौर नृत्य श्योपुर में कब मनाया जाता है? गणगौर नृत्य श्योपुर में कब मनाया जाता है? चैत्र मास में मनाया जाता है, चैत्र मास में। अगला क्वेश्चन पूछा गया था भारत सबसे बड़ा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो एशिया महाद्वीप है सबसे बड़ा महाद्वीप। और सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? सबसे छोटा महाद्वीप ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप सबसे छोटा महाद्वीप है और सबसे बड़ा बड़ा महाद्वीप एशिया महाद्वीप है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिम्बेक्स सैन्य अभ्यास भारत और किसके बीच हुआ था? तो सिम्बेक्स सैन्य अभ्यास भारत और सिंगापुर के बीच होता है, भारत और सिंगापुर के बीच होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौलिक अधिकार कौन से अनुच्छेद से अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो मौलिक अधिकार कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? अनुच्छेद 12 से 35 के अंतर्गत आता है। अनुच्छेद 12 से 35 के अंतर्गत मौलिक अधिकार आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, चित्रकूट किस नदी के किनारे बसा है? ये क्वेश्चन पूछा गया था। चित्रकूट किस नदी के किनारे बसा है? मंदाकिनी नदी के किनारे बसा है चित्रकूट, मंदाकिनी नदी के किनारे बसा है। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा, इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए और कमेंट करके हमें बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।